आज हम sarva shiksha abhiyan को फुल हिंदी में समझेंगे। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना दोस्तों, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करिए। sarva shiksha abhiyan यानी कि ssa एक प्रोग्राम है जो कि यूनिवर्सल एलिमेंट्री एजुकेशन के लिए बनाया गया है, जिसे यूईई भी कहा जाता है। यानी इस प्रोग्राम के माध्यम से दुनिया भर में एलिमेंट्री एजुकेशन सब बच्चों तक पहुंचाने का एक मीडियम है। एलिमेंट्री एजुकेशन को प्राइमरी एजुकेशन भी कहा जाता है, जो कि फर्स्ट से लेके आठवीं कक्षा तक होती है। क्योंकि इंडिया में कमी है अच्छी बेसिक क्वालिटी एलिमेंट्री एजुकेशन की, और लोगों की ये डिमांड भी है और ज़रूरत भी, तो इस डिमांड को पूरा करने के लिए sarva shiksha abhiyan को लॉन्च किया गया है भारतीय सरकार द्वारा, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ताकि एजुकेशन को पूरे इंडिया में बच्चों तक पहुंचा सके। ये एक तरह से मौका भी है बच्चों तक क्वालिटी एजुकेशन को पहुंचाने का एक कम्युनिटी के अंदर, ताकि वो अपने खूबियों को डेवलप कर सकें। इसे मिशन मोड भी कहा जाता है। sarva shiksha abhiyan उन स्कूल्स की मदद करता है जो बेसिक एजुकेशन भी प्रोवाइड नहीं कर पाते, क्योंकि उनके पास फंड्स नहीं होते स्कूल्स को मेंटेन करने के लिए। sarva shiksha abhiyan को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से कंपलसरी बना दिया गया है कि पेरेंट्स को अपने बच्चों को भेजना ही होगा स्कूल्स में। ये प्रोग्राम यूईई यानी यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन को अचीव करना चाहता है एक लिमिटेड टाइम पीरियड के अंदर। अब जो एमएचआरडी है यानी ministry of human resource development, वो इस प्रोग्राम को अंजाम देगी स्टेट गवर्नमेंट्स की मदद लेकर। भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 21 ए में ये बोला गया है कि सब बच्चे जो कि 18 साल से कम उम्र के हैं, यानी कि 6 से 14 साल की उम्र के हैं, उन्हें फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन मिलेगी और ये उनका फंडामेंटल राइट होगा। राइट टू एजुकेशन एक्ट या फिर 86 अमेंडमेंट एक्ट 2009 के हिसाब से। sarva shiksha abhiyan प्रोग्राम फंक्शन करना शुरू हो चुका था 2000 से 2001 तक, मगर इसमें बहुत सारे चेंजेस किए गए आरटीई एक्ट के रिलीज़ होने के बाद। अब सवाल ये है कि sarva shiksha abhiyan को क्यों शुरू किया गया था। sarva shiksha abhiyan को 2001 से 2002 के दौरान एक पार्टनरशिप के साथ शुरू किया गया था, जो कि थी state government and local self governments के साथ। इस प्रोग्राम का मकसद है कि वो ऐसी एजुकेशन प्रोवाइड करे जो कि स्टूडेंट्स के काम आए और जो ज़रूरत की हो सब बच्चों के लिए, जो कि 6 से 14 साल के एज ग्रुप के अंदर आते हैं, और ये टारगेट 2010 तक कंप्लीट हो जाए। अब देख लेते हैं sarva shiksha abhiyan के कुछ फीचर्स। sarva shiksha abhiyan अपने स्कोप, ऑब्जेक्टिव्स और एम्स को क्लियरली डिफाइन करता है। जो ज़रूरत है भारत में, ये उस डिमांड फॉर एजुकेशन को पूरा करने के लिए बनाया गया है। sarva shiksha abhiyan के ज़रिए बच्चों को इंसाफ दिया जाता है, क्योंकि अब एजुकेशन सिर्फ अमीर की नहीं है बल्कि सबकी है, फ्री ऑफ कॉस्ट। ये एक तरीका है सबको समझाने का कि भारत की तरक्की इस देश के नागरिकों की एजुकेटेड होने से ही हासिल होगी।
ये प्रोग्राम एक पार्टनरशिप भी है government, state and local governments के बीच कि इन सब की मदद से इस प्रोग्राम को अच्छे से इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। sarva shiksha abhiyan ना सिर्फ स्टूडेंट्स तक एजुकेशन को पहुंचाता है, बल्कि एक मौका भी देता है स्टेट गवर्नमेंट को कि वो अपना नज़रिया फिर से बदले एलिमेंट्री एजुकेशन के बारे में। ना सिर्फ गवर्नमेंट्स बल्कि Panchayati Raj institutions, school management committees, village and urban slum level education committees, parent teacher associations, mother teacher associations, tribal autonomous councils, इन सब की मदद से अच्छी तरह से स्कूल में एलिमेंट्री एजुकेशन को मैनेज किया जाएगा। sarva shiksha abhiyan सभी माइनर्स जो कि बिलो 18 इयर्स है उन्हें all over India free education देता है। sarva shiksha abhiyan इंडिया की मदद करता है नए स्टैंडर्ड्स को डेवलप करने और इक्वालिटी एंड जस्टिस को फैलाने में। अब देखते हैं sarva shiksha abhiyan के कुछ एम्स। sarva shiksha abhiyan ने अपना एक हिस्सा शुरू किया, यानी कि अपना एक सब प्रोग्राम पढ़े भारत बढ़े भारत, जिसमें पहली और दूसरी क्लास के बच्चों के ऊपर ध्यान दिया गया। उन्हें बहुत सारी प्रैक्टिस करवाई गई लिखने में, पढ़ने में और मैथमेटिक्स को समझाने में रियल लाइफ एग्जाम्पल्स देकर। ये प्रोग्राम उन बच्चों की भी मदद करता है जो कि स्कूल ड्रॉप आउट्स थे, यानी जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स के चलते अपनी एजुकेशन कंप्लीट नहीं कर पाए थे और स्कूल से निकल गए थे। sarva shiksha abhiyan मदद करता है एक्सेलेंस हासिल करने में लिटरेचर एंड मैथमेटिक्स में। ऐसी कई सारी कठिनाइयाँ होती हैं जिसके चलते बच्चे अपनी एजुकेशन कंप्लीट नहीं कर पाते, जैसे कि इन्वायरमेंट के प्रॉब्लम्स या एरिया के प्रॉब्लम्स या फिर जेंडर गैप्स। कि पहले लोग श्योर नहीं होते थे गर्ल चाइल्ड एजुकेशन के बारे में कि उन्हें एजुकेशन मिलना चाहिए या नहीं, या घर का काम कौन करेगा। तो ये सब जो बैरियर्स थे, कठिनाइयाँ थी स्टूडेंट्स, कम्युनिटी और स्कूल के दरमियान, उन्हें मिटाता है sarva shiksha abhiyan और मदद करता है स्कूल्स को बेटर मैनेज करने में। sarva shiksha abhiyan अलाउ करता है बच्चों को कि वो एक्सप्लोर करें और लर्न करें अपने इन्वायरमेंट के बारे में और ख़ुद को डेवलप करें। sarva shiksha abhiyan एक अपॉर्चुनिटी देता है बच्चों को कि वो एक दूसरे के लिए काम करें, ना सिर्फ अपने लिए एक सेल्फिश वे में, और अपने अंदर वैल्यू बेस्ड लर्निंग को डेवलप करें। sarva shiksha abhiyan अवेयरनेस फैलाता है कि अर्ली चाइल्डहुड में बच्चों की केयर करना कितना ज़रूरी है और कितना ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चे एनरोल करें एंड कंप्लीट करें अपनी एजुकेशन ज़ीरो से फोर्टीन इयर्स एज तक। sarva shiksha abhiyan के कुछ ऑब्जेक्टिव्स देख लेते हैं। इसके ऑब्जेक्टिव्स ये है कि sarva shiksha abhiyan बच्चों को एक अच्छा माहौल दे जिसमें वो आकर पढ़ सकें, proper toilets, hygienic facilities, classrooms, पीने के लिए साफ़ पानी एक्सेट्रा, और ऑल्टरनेटिव स्कूल्स की फैसिलिटीज़ दिए जाए गवर्नमेंट स्कूल्स के रूप में। sarva shiksha abhiyan उन एरियाज़ में स्कूल्स बनाए जहां अच्छे फैसिलिटीज़ की कमी है। स्कूल्स को अच्छा पैसा दे, फंड्स प्रोवाइड करे ताकि वो स्कूल्स अपने आप को मेंटेन कर सकें। टीचर्स की संख्या को स्कूल में बढ़ा दिया जाए ताकि स्टूडेंट्स डाउट्स एंड मैनेजमेंट को प्रॉपर केयर मिल सके। बच्चों को यूनिफॉर्म्स, टेक्स्ट बुक्स एंड अच्छी क्वालिटी की प्राइमरी एजुकेशन दी जाए। जो विलेज एरियाज़ में बैकवर्ड चिल्ड्रन हैं उन्हें भी एजुकेशन दी जाए और जो फिजिकली डिसेबल्ड हैं उन्हें भी दी जाए। sarva shiksha abhiyan प्रमोट करता है कंप्यूटर एजुकेशन को, वो इम्प्रूव करता है टीचर्स के टीचिंग स्किल्स को।
उन्हें अच्छे वोकेशनल कोर्सेज प्रोवाइड करके। इस प्रोग्राम का मेन एम एंड एजेंडा यही है कि बच्चे स्कूल में होने चाहिए। इसके लिए ऑल्टरनेट स्कूल्स यानी गवर्नमेंट स्कूल्स बनाए गए हैं, उन्हें प्रॉपर फैसिलिटीज़ देकर, प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर देकर, एजुकेशन गारंटी सेंटर और बैक टू स्कूल कैंप को भी सेट किया गया था ड्रॉप आउट स्टूडेंट्स के लिए 2003 में। इस प्रोग्राम के हिसाब से सारे बच्चों को अपनी प्राइमरी एजुकेशन 2007 तक कंप्लीट कर लेनी चाहिए और अपनी एलिमेंट्री एजुकेशन 2010 तक कंप्लीट कर लेनी चाहिए और यूनिवर्सल रिटेंशन मिलना चाहिए 2010 तक, यानी बच्चे एनरोल तो करें और स्कूल से अपनी एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद निकले, उससे पहले नहीं। sarva shiksha abhiyan के दो एस्पेक्ट्स है, यानी कि दो पहलू है। पहला कि वो एक ऐसा फ्रेमवर्क बनाए जो कि कन्वर्जेंट हो, यानी बहुत क्लोजली रिलेटेड हो, जिसे एलिमेंट्री एजुकेशन स्कीम्स को इम्प्लीमेंट किया जा सके। ये प्रोग्राम बजट फ्रेंडली प्रोविजन भी प्रोवाइड करता है कि कितने फंड्स लगेंगे इंपॉर्टेंट एरियाज़ में एजुकेशन को मजबूत बनाने में। sarva shiksha abhiyan के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे कि सोसाइटी के एक लार्ज हिस्से को फ्री एजुकेशन दिया गया है, कंप्यूटर एजुकेशन की वजह से डिजिटल गैप मिट गया है, बच्चों को टाइम से किताबें और स्कूल यूनिफॉर्म सप्लाई किया जाता है। अब चाहे बच्चा एससी का हो, एसटी का हो, मुस्लिम माइनॉरिटी का हो या गरीब किसान का बच्चा हो, एजुकेशन को सबके लिए इक्वल कर दिया गया है। sarva shiksha abhiyan के कुछ बेनिफिट्स टीचर्स के लिए भी हैं कि टीचर्स को अपने टीचिंग स्किल्स को डेवलप करने का मौका मिला है वोकेशनल कोर्सेज के माध्यम से। टीचर्स को सपोर्ट भी दिया जाता है अप्रेजल सिस्टम के ज़रिए, जहां उनकी परफॉर्मेंस को नोट किया जाता है और वीकर एरियाज़ में ट्रेनिंग दी जाती है। कुछ बेनिफिट्स इंस्टीट्यूशंस के लिए भी है कि एडिशनल क्लासरूम्स प्रोवाइड किए जाते हैं, हाइजीनिक टॉयलेट्स, अच्छी मात्रा में ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई किया जाता है और फंड्स मिलते हैं स्कूल्स को मेंटेनेंस के लिए। sarva shiksha abhiyan government of India का one of the most successful programmes है और ये हम कह सकते हैं उसके सक्सेस रेट से, जहां 2009 से 2010 के बीच 18.79 करोड़ स्टूडेंट्स ने एनरोल किया था, वहीं 2015 से 2016 के बीच 19.67 करोड़ स्टूडेंट्स ने एनरोलमेंट किया था। क्या आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम को किसने लॉन्च किया था? इसे इंडिया के former prime minister Atal Bihari Vajpayee ने लॉन्च किया था।